नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत। मेरी माँ कभी कभी भट्टी पे पकाए हुए baingan ka bharta बना देती है, उसकी याद आ गई है। और उसी के साथ कुछ लोगों ने मुझसे पूछा है कि बढ़िया वाला baingan ka bharta कैसे बनाते हैं, तो इसीलिए आज हम बनाएंगे भट्टी पे पकाए हुए baingan ka bharta. ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाला है फ्रेंड्स, ठीक से देख लीजिए। ये बनाने के लिए सबसे पहले एक काम करेंगे, जो baingan है उसके ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगा लेंगे और baingan में थोड़े छेद करने हैं हमें, और उसके बाद हमें baingan को रोस्ट करना है जो लकड़ियों की भट्टी होती है उसके ऊपर। ये जो भट्टी है उसे हम मराठी में चूल कहते हैं। तो ये लकड़ियाँ डाल के उसे हमें अच्छे से सुलगाना है, तो उसका टेम्परेचर सही होना चाहिए। तो ये लकड़ियाँ इसके अंदर डाल देंगे। जब भी आप कोई भी चीज़ इस भट्टी पे पकाओगे, इस लकड़ी के भट्टी पे, तो आपको खुद का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। इसमें हीट बहुत ज़्यादा होती है, तो उस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। खानदेश का जो एरिया है, स्पेशली जलगांव, वहाँ पर ये हरे baingan बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, वहाँ पर मिलते हैं ये baingan जो बहुत टेस्टी होते हैं। इसके ऊपर सबसे पहले लगाएंगे तेल। लेकिन अगर ये अवेलेबल नहीं है तो जो हमें रेगुलरली मिलते हैं पर्पल कलर के baingan, जो भरते के baingan होते हैं, उसका इस्तेमाल इस रेसिपी के लिए आप कर सकते हो। मुझे हमेशा लगता है लेकिन जो सीजनल वेजिटेबल्स अवेलेबल होते हैं मार्केट में, उसका यूज़ हमें हमेशा करना चाहिए। इसे मैंने नाइफ से छेद कर लिया है और अब तेल लगाने के बाद यह baingan जाएगा इस भट्टी के ऊपर। वाह! और इसी तरह से बाकी जो baingan है उसे भी हम छेद कर लेंगे, उसे थोड़ा तेल लगाएंगे और इस तरह से ये सारे baingan पका लेंगे इस भट्टी के ऊपर। इसे हम पलटते रहेंगे ताकि सभी साइड से ये baingan अच्छे से पकेंगे। इसमें मैं प्याज का भी इस्तेमाल करने वाला हूँ और साथ ही साथ जो स्प्रिंग अनियन होता है, जो पत्ते वाला प्याज होता है, वो भी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। उसका एक अलग फ्लेवर आता है। और ये दो प्याज मैंने यहाँ पर कट कर लिए हैं और अब हम कट करेंगे स्प्रिंग अनियंस। ये स्प्रिंग अनियन मैंने अच्छे से पहले धो के लिया था, तो ये एक पूरी स्प्रिंग अनियन की गड्डी मैंने ली है, इसे मैंने कट कर लिया है। अब लेंगे टोमेटो, दो टोमेटो कट करके लेंगे। और अब लेंगे methi जो मैंने अच्छे से वॉश कर ली है। ये आधी गड्डी methi मैंने ली है, इसे मैं कट कर ले रहा हूँ। Methi से इस भरते में अलग ही बहुत बढ़िया टेस्ट आती है फ्रेंड्स। और एक चीज़ याद रखना फ्रेंड्स, जब भी आपको चांस मिले तब हरी सब्जियां जो होती है वो आपके रसोई में आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसलिए methi से टेस्ट भी और बढ़ेगी और इसमें फाइबर भी है। और जी हाँ, हरा धनिया तो हम यूज़ करेंगे ही, तभी तो भरते की टेस्ट और बढ़ेगी, है ना। <laughs> हरा धनिया जो होता है उसे हमारे यहाँ पर मतलब विदर्भ, Akola, नागपुर, इन जगहों पर इसे सांबार कहते हैं, सांबार। इस तरह से भट्टी पर आपने कोई डिश बनाई होगी या आपको कोई डिश खाना पसंद होगी भट्टी पर पकाई हुई, तो उस डिश का नाम आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने एक चीज़ देखी है, गांव में जो सब्जियां मिलती है वो दिखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं होगी, लेकिन वो खाने में ज़्यादा हेल्दी होती है, क्योंकि वो ऑर्गेनिक तरीके से उगाई हुई सब्जियां होती है। ज़्यादा करके शहरों में जो सब्जियां मिलती है वो उसमें उगाते वक्त काफ़ी सारे केमिकल्स का इस्तेमाल होता है, तो इसीलिए हमें ध्यान रखना है कभी भी जहाँ पर आपको ऑर्गेनिक सब्जियाँ मिलेगी वो ज़रूर लेना है आपको। भले ही दिखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव ना हो, लेकिन वो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। अब ये सब चीज़ें हमने कट कर ली है और दूसरी तरफ ये बढ़िया वाले baingan पक रहे हैं। वाह, इस पर थोड़ा ध्यान रखना है फ्रेंड्स, इसे बीच-बीच में टर्न करते रहना है हमें। और इस भरते में मैं लहसुन का भी इस्तेमाल करने वाला हूँ, जिससे भरता और भी टेस्टी हो जाता है। अब कुछ लोग लहसुन का इस्तेमाल करते हैं, कुछ नहीं करते, लेकिन मेरे भरते में मैं लहसुन का इस्तेमाल करने वाला हूँ। इससे भरता बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये baingan थोड़ा सा एक तरफ कर लेंगे और ये जो पैन है मैंने इसके ऊपर रख दिया है और इस पैन के अंदर हम जो peanuts होते हैं, जो मूंगफली है, उसे हमें रोस्ट करना है। ये 1 cup मूंगफली मैंने इसके अंदर डाल दी है, इसे हम रोस्ट कर लेंगे। और ये baingan भी ऑलमोस्ट पक चुके हैं। मूंगफली को अच्छे से हमने रोस्ट कर लिया है, इसे निकाल लेंगे। ये baingan भी अब निकाल लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा करना है, लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, क्योंकि हमें छिलका निकालने के लिए जब baingan गर्म होते हैं ना तो आसानी से आप छिलके निकाल सकते हो। इसके लिए और baingan को 5-7 मिनट हमें ठंडा करना है। और ये जो मूंगफली है उसे हमने कपड़े में निकाल लिया है और इसके छिलके निकाल लेंगे, जितने पॉसिबल है उतने निकालने हैं। और थोड़े रह भी गए तो इतने कुछ ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो मूंगफली है वो डाल देंगे हम हमाम दस्ते में। थोड़ा कूट लेना है, थोड़ा सा क्रश कर लेना है हमें। और ये peanuts को हमने क्रश कर लिया है, इसे निकाल लेंगे प्लेट में। अब हम हमाम दस्ते में डालेंगे लहसुन की पंखुड़ियाँ और हरी मिर्च, और उसे भी हमें अच्छे से थोड़ा कूट लेना है, थोड़ा सा क्रश कर लेना है हमें।
हरी मिर्च का हम इसे कहते हैं ठेचा, तो ये एक्चुअली गांव में बनता है ठेचा और भाकरी, तो ठेचा भी बहुत अच्छा लगता है हरी मिर्च का। लहसुन और हरी मिर्च हमने अच्छे से इसमें क्रश कर ली है, उसे भी हम प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। और baingan को पाँच सात मिनट हमें ठंडा करना है। अब सब तैयारियां हो चुकी है हमारी। अब एक काम करते हैं, जो baingan है उसके छिलके निकाल लेंगे और उसे भी क्रश कर लेंगे। baingan से मिडिल ईस्ट में और एक डिश बनती है, मुतब्बल उसका नाम है, वो भी बहुत टेस्टी होती है। थोड़ा सा इसका टेक्सचर क्रीमी होता है टेक्सचर, और इसी तरह से baingan को रोस्ट करके वो डिश बनाई जाती है। अब देखिए ना, baingan bharta हमारे यहाँ पर भी कितने अलग-अलग तरीके से बनता है। कई जगह पर इसके अंदर सरसों का तेल भी इस्तेमाल करते हैं, उससे एक अलग बहुत बढ़िया टेस्ट आती है। मुझे याद है माँ और एक तरीके से baingan bharta बनाती थी, उसके अंदर दही डालती थी, कच्चा प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, धनिया डाल कर, वो भी baingan bharta बहुत अच्छा लगता था। ये baingan छिलने के बाद अब ये baingan मैश कर लेंगे इस तरह से। कुछ लोग इसके जो सीड्स है निकाल लेते हैं, लेकिन मैं तो डायरेक्टली इसे मैश करने वाला हूँ। ऑफकोर्स चक्कू से भी आप इसे मैश कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास इस तरह का मैशर होगा तो और ज़्यादा आसानी से आप कर सकते हो। इसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया है और अब ये पैन गरम करने के लिए रख देंगे और इसमें मैंने पाँच से छः Table spoon ऑयल लिया है। तेल गरम होने के बाद इसके अंदर डालेंगे एक टीस्पून Mustard Seeds. और जी हाँ, हरी मिर्च जो हम इसमें इस्तेमाल करेंगे वो है डार्क ग्रीन वाली, जो तीखी वाली हरी मिर्च है वो वाली। और अब इसके अंदर डालेंगे एक टीस्पून जीरा। वाह, बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। और इसके अंदर डालेंगे क्रश किया हुआ लहसुन और मिर्च। और आपने देखा होगा कि मैंने लहसुन छिला भी नहीं है, उसे छिलके के साथ ही क्रश किया था। तो जब भी आप भट्टी पे इस तरह से खाना बनाते हो तो इसी तरह से बनाते हैं, इसे कम समय में, और ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये अच्छे से भुनने के बाद इसके अंदर डालेंगे प्याज। प्याज अच्छे से भुनने के बाद इसके अंदर डालेंगे एक Table spoon हल्दी। और इसके बाद अब डालते हैं इसके अंदर टमाटर।
साथ ही साथ अब डालेंगे एक Table spoon तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। अब वैसे तो हरी मिर्च हम इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन लाल मिर्च डालने से कलर भी अच्छा आता है और ऑफकोर्स खाने में और चटपटा हो जाता है। और अब इसके अंदर डालेंगे methi. और methi से मैंने जैसे आपको बताया टेस्ट में और फ़र्क पड़ता है। और साथ ही साथ डालेंगे हरा धनिया। और अब डालते हैं कटा हुआ Spring अनियन। ये Spring अनियन डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। इसके बाद तुरंत डाल देंगे मैश किया हुआ baingan. अब इसके अंदर डाल देंगे क्रश की हुई मूंगफली। और सबसे लास्ट में हम डालेंगे नमक, डेढ़ Table spoon नमक। वाओ फ्रेंड्स, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ कितनी बढ़िया खुशबू आ रही है। मुझे तो बहुत भूख लग रही है। इसे दो तीन मिनट मैं पका लूँगा और ये गर्मा गर्म भरीत भाकरी के साथ मैं खाऊंगा। ये गर्मा गर्म भरता रेडी हो चुका है और साथ में है भाकरी और साथ ही साथ हाथ से फोड़ा हुआ प्याज। ये कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त है, एकदम बचपन की याद आ गई। वाह, अब मैं रुक नहीं सकता, इसे खा के देखते हैं। Spring अनियन और methi की वजह से बहुत बढ़िया टेस्ट इसको मिली है और लहसुन का फ्लेवर भी आ रहा है खाते वक्त। और जो टेस्ट है वो इसकी तीखी भी टेस्ट है, साथ ही साथ लहसुन का फ्लेवर है और baingan की खुद की टेस्ट जो है रोस्ट होने के बाद वो स्मोकी फ्लेवर इसे आया हुआ है। बहुत बढ़िया लग रहा है ये। फ्रेंड्स, जब भी हम भट्टी के ऊपर खाना बनाते हैं इस तरह से तो ऑफकोर्स उसकी जो टेस्ट है वो ज़्यादा बेहतर होती है। कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये पॉसिबल नहीं होगा तो आप घर पर भी इसे बना सकते हो गैस पर baingan रोस्ट करके। सिर्फ जो ingredients मैंने इस रेसिपी में बताए हुए हैं वो आप पूरे डालने की कोशिश कीजिए। Spring अनियन है, methi है, इन चीज़ों का इस्तेमाल करके टेस्ट में डेफिनेटली फ़र्क पड़ेगा। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। मेरी यही कोशिश है कि अलग-अलग किस्म की रेसिपीज़, ट्रेडिशनल रेसिपीज़ से लेकर कॉन्टिनेंटल रेसिपीज़ है, मॉडर्न रेसिपीज़ है, हर तरह की रेसिपीज़ पहुंचाने की मेरी ये कोशिश Dev's Kitchen पर रहेगी। इस वीडियो के बारे में और ये रेसिपी के बारे में आपकी क्या राय है ये ज़रूर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अभी तक Dev's Kitchen को आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो वो भी कीजिए और बेल आइकॉन भी आप ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाले वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।